जय माता दी भक्तों, आज का जो वीडियो है उन सब भक्तों के लिए है जो अक्सर मुझसे सवाल करते हैं, गुरुजी हम रुद्राक्ष धारण करना चाहते हैं या रुद्राक्ष धारण कर रखा है, उसके नियम आप जानना चाहते हो या उसका महत्व क्या है, उसकी विधि क्या है, समझ जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से पा सकते हो। आपको करना क्या है, आपको पूरा वीडियो ध्यानपूर्वक सुनना है, समझ ना आने पर 2-3 बार ज़रूर सुने, समझिए। अगर आप रुद्राक्ष धारण करने की सोच रहे हैं, कितना भी मुखी रुद्राक्ष हो आप धारण करने की सोच रहे हैं या आपने धारण किया हुआ है, चाहे वो स्त्री हो, पुरुष है, बड़ा है, बच्चा है, बूढ़ा है, कोई भी हो, आप थोड़ी सी विधि जान लीजिए, नियम जान लीजिए और उसका महत्व जान लीजिए। इसके माध्यम से आपकी ये मदद हो सकती है कि अगर आप रुद्राक्ष धारण करने के बाद कोई गलती कर रहे हो या कर सकते हो तो उससे तुरंत आप सचेत हो जाए, सावधान हो जाए और वो भूल, वो पाप का कारण ना बने, आपके गलत कर्मों का कारण ना बने, जिसके कारण आपको तो सज़ा मिलेगी मिलेगी, कहीं हो सकता है वो परिवार के सदस्य भी उसकी सज़ा का भुगतान कर सकते हैं। क्योंकि आज के समय में बहुत से व्यक्ति जीवन में विभिन्न परेशानियों से मुक्ति चाहते हैं। अगर आप रुद्राक्ष पहनने का विचार कर रहे हैं तो इससे पहनने के नियम और इससे जुड़ी शुभ प्रथाओं को समझना बेहद ज़रूरी हो जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार रुद्राक्ष का बहुत बड़ा महत्व है, क्योंकि ये भगवान शिव को प्रिय माना जाता है। माना जाता है कि जो लोग रुद्राक्ष पहनते हैं ना, उन्हें दैव्य कृपा प्राप्त होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार रुद्राक्ष की उत्पत्ति भगवान शिव के आंसुओं से हुई थी। हिंदू धर्म रुद्राक्ष को चमत्कारी और रहस्यमयी माना गया है। रुद्राक्ष की माला एक मुखी से लेकर 21 मुखी तक होती है। अब इसमें क्या होता है कि प्रत्येक का अपना विशिष्ट महत्व होता है। माना जाता है कि जब रुद्राक्ष का जो विशिष्ट नियमों और अनुष्ठानों का पालन करते हुए पहना अगर आपने है तो आपके लिए बहुत फायदेमंद होता है। वहीं अगर आप इसे नियम पूर्वक विधि विधान से नहीं करते हो, नहीं धारण करते हो, तो फिर ये उसका विपरीत फल देने लगता है। तो ये व्यक्तियों को विभिन्न चुनौतियों से निपटने में और उनकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति को संरेखित करने में मदद करता है और आपकी सुरक्षा करता है। पौराणिक कथाओं में कहा जाता है कि जब देवी सती ने अग्नि में प्रवेश किया और भगवान शिव ने आंसू बहाए थे ना, तो वे आंसू पृथ्वी पर गिरे और रुद्राक्ष की माला में बदल गए। माना जाता है कि नियमों और अनुष्ठानों के अनुसार रुद्राक्ष पहनने से व्यक्ति के जीवन में धीरे-धीरे दुख दूर हो जाते हैं।
भगवान शिव की दिव्य कृपा उन पर अवश्य ही बनती है। अब सबसे पहले जान लेते हैं रुद्राक्ष पहनने के नियम। देखिए, आप लोगों से निवेदन है, नियमों को ना पूरा अच्छे से सुनिएगा, समझिएगा और उसके बाद उनका पालन कीजिएगा। कई बार लोग जल्दबाजी में होते हैं, अभी आप जल्दबाजी में वीडियो सुन रहे होंगे, फिर थोड़ा सा स्किप करके आप सुनोगे, समझोगे, फिर कई चीज़ें, मेन चीज़ें जो होती है ना, कई बार वो स्किप में छूट जाती हैं। इसलिए बार बार आपसे निवेदन किया जाता है कि वीडियो को पूरा सुनिए, समझिए और उसके आधार पर आप वो कर्म कीजिए, क्योंकि जो शास्त्र हैं और शास्त्रों का प्रमाण है और उनका जो नियम है, विधि विधान है, अगर हम उनको सही ढंग से फॉलो नहीं करते हैं या सही ढंग से नहीं आप करते हो उस विधान को, तो फिर वो चीज़ आपको फल देगी ही नहीं। फिर आप लोगों को लगेगा मैंने तो इस नियम से जैसा गुरुजी ने बताया वैसे ही नियम का पालन करा, परंतु हमें तो फल मिला ही नहीं। तो कहीं ना कहीं आप कुछ ना कुछ गलती कर देते हो, कुछ भूल कर देते हो, कोई चीज़ छोड़ देते हो। तो इसीलिए आपको बार बार बोला जाता है दो तीन बार वीडियो समझिए, सुनिए और कहीं पर लिख लीजिए कि भाई मुझे इस तरीके से ये कार्य को करना है। अब सबसे पहले जब मैं बात कर रहा हूँ रुद्राक्ष पहनने के नियम को लेकर, तो जो आप लोगों को ध्यान रखना है, सबसे पहले बात करते हैं मंत्रों का जाप। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार रुद्राक्ष पहनने से पहले रुद्राक्ष मंत्र और रुद्राक्ष मूल मंत्र का नौ नौ बार जाप करने की सलाह दी जाती है। तो जो रुद्राक्ष मंत्र है और रुद्राक्ष मूल मंत्र है, उसको नौ बार एक मंत्र को पढ़िए, फिर नौ बार दूसरे मंत्र को पढ़िए। इस तरीके से आप सबसे पहली चीज़ करेंगे। तो मंत्रों का जाप किसी भी माला को धारण करने के लिए, खासकर जो शास्त्रों में प्रमाण देते हुए कुछ मालाएँ बताई जाती है, अगर उनको धारण करना चाहते हो, उन्हें सिद्ध करना चाहते हो, उनको जागृत करना चाहते हो, उनसे शक्तियाँ अपनी प्रकट करवाना चाहते हो और आपके हित के लिए काम करे, आपकी पॉजिटिविटी के लिए काम करे, आपके लिए वो माला लक्की बन जाए, तो वो कैसे बनेगी? आपको ऐसे बनानी है। आपने रुद्राक्ष की माला का मंत्र जाप करना है, रुद्राक्ष का मूल मंत्र भी जाप करना है, ठीक है। नौ नौ बार आपने ये मंत्र जाप कर लिया। अब इसके बाद क्या करना है, पवित्र स्थान का आपको ध्यान रखना है। रुद्राक्ष को एक बार उतारने के बाद उसे किसी भी पवित्र और साफ स्थान पर ही रखना चाहिए। कई बार मैंने देखा है कि भक्त लोग होते हैं, अपनी माला को मंदिरों में कहीं पर भी रख देते हैं, ऐसे ही रख देते हैं। अब ये जो धारणा है ना, ये बिल्कुल गलत है। मैं मानता हूँ आपका मंदिर बिल्कुल स्वच्छ है, बिल्कुल साफ है, तो हर जगह पे हर किसी का स्थान देने के लिए एक नियम होते हैं, एक विधि होती है, एक विधान होता है, जिसके नीचे हम कपड़ा बिछाते हैं या तरीके से उसको सजाया जाता है या रखा जाता है। जब आप किसी घर पे रहते हो तो उस, सिर्फ ऊपर ही ऊपर मकान नहीं बनाते, नीचे पैर रखने के लिए आप वो सारी मिट्टी पत्थर सब कुछ समतल करके उन पे मार्बल लगाते हो, उन पे टाइल्स लगाते हो या उनको चमकाते हो, ताकि आपको कल के दिन चलने फिरने उठने बैठने में परेशानी ना आए, आपका घर बहुत सुंदर लगे। तो उसी प्रकार से जब आप माला आप रखते हो ना, तो उसी तरीके से उसका स्थान रखिए, उसका स्थान बनाइए, उस जगह पर पर्टिकुलरली आपको रखना है उस माला को। साफ़ सुथरा आप रोज़ कीजिए रखने से पहले।
और किसी कपड़े के ऊपर आप ज़रूर रखें उस माला को, या कहीं पर भी ऊंचाई वाली जगह में आप टांग सकते हो, परंतु ध्यान रखें किसी का हाथ ना पड़े उस पर, ठीक है। अब मांस और शराब से आपने बचना है। अब खासकर जो रुद्राक्ष धारण कर रहे हैं उनके लिए मैं ये नियम बता दूं, जो लोग, कई लोग मैंने देखा है कि रुद्राक्ष धारण करने के बाद भी बोलते हैं अरे कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता, कोई बात नहीं। नहीं, ऐसा नहीं। तुलसी की माला की तरह रुद्राक्ष को भी पवित्र माना जाता है, इसलिए रुद्राक्ष धारण करने के बाद मांस या शराब का सेवन करने से हमेशा बचना चाहिए। अगर आप इसके साथ साथ, जैसे आपने रुद्राक्ष को धारण कर दिया विधि विधान से, अब साथ में आप मदिरा पान भी कर रहे हो और अंट संट खा रहे हो, मांस मदिरा जो भी है, नॉन वेज वगैरह का प्रयोग आप कर रहे हो अपनी लाइफ में, तो ये चीज़ें क्या होगी, आपके दुर्बुद्धि करेगी, दुर्बुद्धि करेगी, दुर्बुद्धि का विनाश आपका पक्का होगा ही होगा और आपकी सारी चीज़ें नेगेटिविटी होने लग जाएंगे, नेगेटिव होने लग जाएंगे। तो इन नेगेटिव चीज़ों को दूर करने के लिए आपने क्या करना है, विधान फॉलो करना है, विधि को फॉलो करना है, ताकि वो आपको और आपके परिवार को अहित ना करे, कोई नुकसान ना पहुंचाए। अगली जो चीज़ है वो आपको ध्यान रखनी है कि शमशान घाट से बचना है आपने। रुद्राक्ष को कभी भी शमशान घाट नहीं ले जाना चाहिए। नवजात शिशु के जन्म के समय रुद्राक्ष से परहेज करने की सलाह दी जाती है। तो जो भी लोग रुद्राक्ष धारण करते हैं, करने की सोच रहे हैं, एक तो जब भी आपको ऐसा लगे, वैसे तो भगवान ना करे कोई शमशान घाट जाने का मौका मिले, पर किसी ना किसी कारण से आप जाते हो तो रुद्राक्ष आपने धारण नहीं करना है या नहीं रखना है अपने गले में या हाथों में। और साथ ही साथ खासकर ये गृहस्थ जीवन वालों के लिए बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। और दूसरा क्या है, कभी भी जैसे किसी घर में बच्चा पैदा होता है तो सवा महीने तक रुद्राक्ष पहनने का परहेज रखें। अगर आपका घर का कोई खुद का खून का कोई इंसान पैदा हो रहा है या बच्चा पैदा हो रहा है तो आपने ध्यान रखना है। सफाई अनुष्ठान में भी आपने ध्यान देना है। स्नान करने के बाद ही रुद्राक्ष को छूना चाहिए। स्नान के बाद रुद्राक्ष को साफ करके धारण करना चाहिए। इसके अतिरिक्त इसे पहनते समय शिव मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करने की सलाह दी जाती है। तो हमेशा रुद्राक्ष धारण करने से पहले एक माला 108 बार का, 108 माने होंगे उसमें, तो वो आपने 108 बार ज़रूर उसमें जाप करना है, उसी माला से करना है। ओम नमः शिवाय पंचाक्षरी मंत्र का आप जाप करेंगे और फिर उसके बाद उसे धारण कीजिएगा नहा धुल के। अब धागे का रंग भी बता दूं कि रुद्राक्ष को जो है लाल या पीले रंग के धागे में पिरोना चाहिए। इसे काले धागे के साथ पहनना अशुभ माना जाता है। तो जो भी लोगों ने काले धागे में अगर रुद्राक्ष धारण किया है तो भैया प्लीज़ परहेज करें, काले धागे में आपने रुद्राक्ष नहीं पहनना है, लाल या पीले रंग के धागे में आप पहनिए, बहुत शुभ परिणाम देगा आपको। अगली जो चीज़ है कि किसी के साथ साझा करने से आपने बचना है। रुद्राक्ष को दूसरे के साथ साझा नहीं करना चाहिए।
एक बार इसे किसी ने पहन लिया तो इसे किसी और को नहीं देना चाहिए। अक्सर हमने देखा है ना, कोई मज़े मज़े में माला निकाली, अरे बड़ी अच्छी लग रही है दिखा, तो छूने भी नहीं देना चाहिए और दूसरा किसी को पहनने भी नहीं देना चाहिए। आप उसे सिद्ध कर रहे हो, आपके हिसाब से अपनी माला को पाल रहे हो, पोस रहे हो, बड़ा कर रहे हो और फिर वो सडनली किसी और के पास चले जाए तो भाई बहुत सारी एनर्जीज होती हैं जो उस चीज़ के लिए काम करती है। तो हो सकता है दूसरा व्यक्ति उस एनर्जी का ना हो या पॉजिटिव एनर्जी का ना हो, तो वो फिर आपकी माला को इफेक्ट करेगा और माला को इफेक्ट करेगी, आप वापस पहनोगे तो सारी चीज़ें विपरीत घूमने लग जाएंगी। तो आपने ये एनर्जी का भी ध्यान रखना है, ठीक है। अब इसमें धागा बदलना जैसे है, यदि रुद्राक्ष का धागा गंदा या ख़राब हो जाए ना तो उसे बदल देना चाहिए। साफ करने के बाद रुद्राक्ष की पवित्रता बनाए रखने के लिए उसे हमेशा ना गंगा जल से आपने साफ करना है, नहलाना है, ठीक है। रुद्राक्ष शुद्धि के लिए जो मंत्र है, रुद्राक्ष पहनने से पहले जो मंत्र है वो आपने जाप करना है। कम से कम जब आप रुद्राक्ष की शुद्धि करते हैं या फिर जैसे आप उसको कहते हैं ना, जैसे फ़िल्टर कर रहे हो आप एक तरीके से, तो जब समय समय पे आप रुद्राक्ष की शुद्धि करोगे ना, तो शुद्धि करने के लिए 501 बार या 1100 बार जाप करने की सलाह दी जाती है। तो जब भी आप उसको पहली बार पहने तो 501 बार या 1100 बार आप ओम नमः शिवाय या ओम हुम नमः, ओम हुम नमः, ये इन दोनों में से कोई भी एक मंत्र का जाप कर सकते हैं। क्योंकि माना जाता है कि नियमों और अनुष्ठानों का पालन करने से, रुद्राक्ष पहनने से व्यक्ति के जीवन में सकारात्मक ऊर्जा आती है, सुरक्षा आती है और भगवान शिव की दिव्य कृपा उस पर आती है। तो इससे बढ़कर क्या चाहिए, भगवान शिव स्वयं खुद आपके साथ चलेंगे, आशीर्वाद बनाए रखेंगे और संकट बाधा नहीं आने देंगे, तंत्र विद्या नहीं होने देंगे और बुरी नज़र से ग्रहों के दुष्प्रभाव से भी बचा के रखेंगे। ऐसी और वीडियो शेयर है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और ज़रूरतमंद लोगों के साथ जिन
जिनको भी रुद्राक्ष पहने देखा है ना, उन लोगों के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कर देना। कमेंट में जय माता दी, ओम नमः शिवाय ज़रूर लिखना और दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय माँ डाट काली।